देखो यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जो मैं चाहूँगा आप लोग समझें। हमारे पास दो एडजेक्टिव हैं बच्चे, एक एडजेक्टिव है एक्सेप्शनल, ठीक है, और एक एडजेक्टिव है एक्सेप्शनेबल। ये दोनों एडजेक्टिव हैं, ये भी एडजेक्टिव है, ये भी एडजेक्टिव है। हमें इन दोनों के ना डिफरेंस को समझना है, इनके डिफरेंस पे बेस्ड पेपर में क्वेश्चंस आते हैं। एक्सेप्शनल का मतलब है आउटस्टैंडिंग, रेयर, एक्स्ट्राऑर्डिनरी, ठीक है। एक्सेप्शनेबल का मतलब है ऑब्जेक्शनेबल, आपत्तिजनक, ये हमें समझ, ठीक है। एक्सेप्शनेबल का मतलब something which is objectionable that people take exception to. English में एक इडियम होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, take exception to, take exception to, ठीक है। टेक एक्सेप्शन टू एक इडियम होता है, इसका मतलब होता है टू ऑब्जेक्ट टू समथिंग, किसी चीज को लेकर आपत्ति करना, ठीक है। तो ये जो हमने एक्सेप्शनेबल एडजेक्टिव है ना हमारा, वो इसी मतलब कॉन्टेक्स्ट का है, जिसका मतलब होता है आपत्तिजनक, एक्सेप्शनेबल। लेकिन जो एक्सेप्शनल है उसका मतलब होता है मतलब which is rare, which is very uncommon, ठीक है, outstanding, exceptional performance by the team, ठीक है, एक्सेप्शनेबल लैंग्वेज, ऐसे। तो वहाँ पे हमने लिखा था aircraft has an exceptionable record of reliability, मतलब कोई ऐसा एयरक्राफ्ट है जो बहुत रिलायबल है। तो अगर reliable it is a good thing, if it is a good thing then why to use adjective exceptionable, instead we should use exceptional, exceptional, ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पे जाओ, कलर सही दिख रहा है, रुक जाओ इसी कलर से लिखता हूँ, एक मिनट बच्चों। Exceptional, outstanding record of reliability, ठीक है। नेक्स्ट पे जाओ, we are merely uninterested spectators in the whole affair, हमने ये लिख दिया। अब इसमें देखो क्या समझना है, इसमें भी दो एडजेक्टिव हैं जिनका हमें मीनिंग समझना है और फिर मीनिंग से आंसर पता चलेगा। एक एडजेक्टिव है हमारा अनइंटरेस्टेड और एक है डिसइंटरेस्टेड।
एक और दो, ठीक है। तो ये दो एडजेक्टिव है हमारे पास, अनइंटरेस्टेड और डिसइंटरेस्टेड। इनका हमें डिफरेंस समझना है। अब देखो, अनइंटरेस्टेड का मतलब होता है लैकिंग इंटरेस्ट। लैकिंग इंटरेस्ट का मतलब जिसमें इंटरेस्ट की कमी हो, ठीक है, मतलब, अ, जिसको किसी काम के करने का मन ना हो, ठीक। आप कह सकते हैं लोथ, L O A T H, आप कह सकते हैं अनविलिंग, ठीक है। तो अनइंटरेस्टेड का मतलब हो गया, मतलब अनइंटरेस्टेड, अनइंटरेस्टेड का यूज हम करते हैं डिस्क्राइब करने के लिए किसी ऐसे पर्सन को जिसमें किसी काम को करने का कोई इंटरेस्ट नहीं, मतलब he doesn't like doing it, ठीक है, जिसको वो काम करना पसंद है, तो वो अनइंटरेस्टेड हो गया। अच्छा, डिस-, डिसइंटरेस्टेड क्या हो गया? डिसइंटरेस्टेड हो गया lacking self interest, lacking self interest, जिसका कोई सेल्फ इंटरेस्ट ना हो, मतलब सेल्फ इंटरेस्ट का मतलब है जिसका अपना कोई मतलब ना हो, कोई स्वार्थ ना हो, ठीक है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं अनबायस्ड, जो निष्पक्ष हो, ठीक है, इम्पार्शल, जो पक्षपाती ना हो, मतलब जो कोई पार्टी ना हो मसले में, वो हो गया डिसइंटरेस्टेड। तो ये हो गया डिसइंटरेस्टेड, ठीक है। अब जैसे हमने लिखा we are merely uninterested spectators in this whole affair, हमने कहा भाई इस पूरे मामले में हमारा कोई रोल नहीं है। अब रोल नहीं होने का मतलब ना हम इस पार्टी में ना हम उस पार्टी में, हम तो बस दर्शक हैं, ठीक। तो ये मतलब अगर हम ना इस साइड है ना उस साइड है तो इसका मतलब हमारा अपना कोई सेल्फ इंटरेस्ट नहीं है, हमारी कोई पार्टी नहीं, वी आर अनबायस्ड। तो ऐसे सिचुएशन में हमें ये एडजेक्टिव जो यूज कर रखा है ना अनइंटरेस्टेड, इसकी जगह यूज करना चाहिए डिसइंटरेस्टेड। तो यहाँ पे आप लिखे डिसइंटरेस्टेड, ये रहा आपका आंसर, ठीक है। We are merely disinterested spectators in the whole affair, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, The impact of our action is more effective and long lasting than our words. The candidate couldn't answer the two last questions asked by the interviewer. Answer बताइए सारे बच्चे। ये दो क्वेश्चंस देखिए जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इनको समझिए और इनका आंसर बताइए। The impact of our action is more effective and long lasting than our words. The candidate could not answer the two last questions asked by the interviewer.
चलो अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे सारे बच्चे देखना, जो पहला वाला क्वेश्चन है इसमें हमने लिखा था impact of our action is more effective and long lasting than our words. अब हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा कि देन के बाद हम उसे लिखते हैं जिसका हम कंपैरिजन कर रहे हैं। तो देन के बाद हमने यहाँ पे लिखा आर वर्ड्स, तो इसका मतलब हम आर वर्ड्स का कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक। फिर हमें यह भी पता है कि हम कंपैरिजन करते हैं सेम काइंड ऑफ थिंग्स का, ठीक। तो अगर हम आर वर्ड्स का कंपैरिजन कर रहे हैं तो किससे कर रहे होंगे, आर एक्शन से। Our action is more effective and long lasting than our words, कि जो हमारी क्रिया होती है, जो हम करते हैं, उसका प्रभाव ज़्यादा समय तक रहता है और ज़्यादा मतलब इफेक्टिव होता है, बजाय कि जो हम कहते हैं उसका असर कम होता है, ठीक। तो ये सही हो जाता है, लेकिन ध्यान से देखो यहाँ पे सब्जेक्ट तो इम्पैक्ट है, ठीक। तो हम कंपैरिजन यहाँ पे वर्ड्स का और एक्शंस का नहीं कर रहे हैं, हम कंपैरिजन कर रहे हैं उनके इम्पैक्ट का, उनके असर का, ठीक है। कि जो हम कहते हैं और जो हम करते हैं उसमें जो हम कहते हैं उसका असर ज़्यादा नहीं होता है, जो हम करते हैं उसका असर ज़्यादा होता है। तो हमें कंपैरिजन करना है इम्पैक्ट का। तो जैसे यहाँ पे लिखा ना the impact of our action, वैसे यहाँ पे लिख दो then the impact of our words. क्या लिख दो, the impact of our words. और अगर the impact of our words नहीं लिखना चाहते हो तो सीधे लिख दो that of our words. That जो हमने प्रोनाउन यूज किया ना इम्पैक्ट की जगह यूज किया, ठीक है। और इसका मतलब हो गया the impact of our action is more effective and long lasting than that of our words. That of our words का मतलब the impact of our words. Next में the candidate couldn't answer the two last questions asked by the interviewer. हमने कहा कि the candidate couldn't answer, candidate answer नहीं कर पाया, क्या आंसर नहीं कर पाया, द टू लास्ट क्वेश्चंस। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चंस नाउन है और उस नाउन के साथ में हमने एक लिखा ऑर्डिनल लास्ट, एक लिखा कार्डिनल टू। अब हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि अगर हम कभी किसी नाउन के साथ में ऑर्डिनल और कार्डिनल दोनों लिख दें then ordinals precede cardinals. Ordinals होते हैं वो कार्डिनल से पहले यूज होते हैं। कहने का मतलब जो लास्ट है ये टू से पहले आएगा, तो इसको हमें ऐसे लिखना पड़ेगा the candidate couldn't answer the last two questions, ठीक है। हाँ, ऑर्डिनल प्लस कार्डिनल एग्जैक्टली। अगले पे आ जाए।